दोस्तों मैं समीर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Sam Tech में। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके अकाउंट की Threshold Limit Exceed हो गई है तो वो ऑटोमेटिकली फिर से रीसेट कब होगी। अगर आपको मैनुअली रीसेट कराना है तो उसके लिए आपको बैंक में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने पड़ सकते हैं। दोस्तों सारा कुछ आज की इस वीडियो में आपको मैं क्लियर कर दूंगा, तो मेक श्योर करके वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नया होइएगा तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट्स के लिए। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको समझना होगा एक फाइनेंशियल ईयर के बारे में कि आखिर एक फाइनेंशियल ईयर किसको कहते हैं। दोस्तों 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च के बीच में जो भी टाइम ड्यूरेशन होता है इसको हम लोग एक फाइनेंशियल ईयर के नाम से जानते हैं। दोस्तों बैंक हमेशा फाइनेंशियल ईयर के आधार पर ही कैलकुलेशन को करता है। और दोस्तों जो हम लोग का ईयर होता है 1 जनवरी से लेके 31 दिसंबर का, दोस्तों इसको बैंक नहीं मानता, वो अपनी सारी कैलकुलेशन को एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर ही करता है। तो दोस्तों आपको अपने माइंड में ये रखना है कि एक फाइनेंशियल ईयर जो होता है उसकी ड्यूरेशन होती है 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च के बीच में। दोस्तों अब बात आती है कि अगर आपके अकाउंट की Threshold Limit Exceed हो गई है और अगर आप अपने अकाउंट की Threshold Limit को बैंक जाके इंक्रीज नहीं कराना चाहते हैं तो वो ऑटोमेटिकली रीसेट कब होगी। दोस्तों जैसे ही एक फाइनेंशियल ईयर एंड होगा, यानी कि जैसे ही दोस्तों 31 मार्च आएगी, आपकी लिमिट दोबारा से फिर से रीसेट हो जाएगी और वो ऑटोमेटिकली होगी, आपको उसमें कुछ भी नहीं करना है। बैंक आपकी जो लिमिट है वो फिर से रीसेट कर देगा। यानी कि दोस्तों मीन ऑफ द कंक्लूजन ये है कि जब भी एक फाइनेंशियल ईयर एंड होता है आपकी बैंक की जो Threshold Limit है वो ऑटोमेटिकली अपडेट कर दी जाती है। यानी कि दोस्तों अगर आपको 80% या फिर फुल एक्सीड होने वाला मैसेज आ भी चुका है तो उसमें आपको कोई भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपके सामने सिर्फ दो ऑप्शन है, आप चाहें तो बैंक जाके मैनुअली अपनी लिमिट को इंक्रीज करा सकते हैं, या फिर दोस्तों आपको वेट करना है फाइनेंशियल ईयर के ख़त्म होने का। दोस्तों जैसे ही फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होगा आपके अकाउंट की Threshold Limit ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगी, आपको वहां पे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि अगर आपको फाइनेंशियल ईयर के बीच में ही अपने अकाउंट की Threshold Limit को इंक्रीज कराना है तो उसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट देने पड़ सकते हैं। दोस्तों डॉक्यूमेंट की मैं अगर बात करूं तो इस समय आपके आईडी प्रूफ के साथ-साथ आपसे आपका आईटीआर और टर्नओवर प्रूफ भी मांगा जा रहा है। ये एक लेटेस्ट अपडेट है। दोस्तों पहले आपको अपना टर्नओवर प्रूफ और आईटीआर लगभग नहीं देना पड़ता था, ये सिर्फ और सिर्फ आपके आईडी प्रूफ के आधार पर ही हो जाता था। लेकिन दोस्तों फिलहाल के जो सीन है इसमें आपसे आपका आईटीआर और आपका टर्नओवर प्रूफ मांगा जाता है। दोस्तों आपको बैंक में जब भी अपने Threshold Limit को बढ़वाना है तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन लिखना पड़ेगा। दोस्तों अगर आपको एप्लीकेशन का फॉर्मेट नहीं पता है तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक मिल जाएगा। दोस्तों एप्लीकेशन का फॉर्मेट कुछ इस टाइप का है, मैंने वीडियो में पूरा clearly point to point explain किया है।
अगर आपको एप्लीकेशन लिखना होगा तो आप मेक श्योर करके उस वीडियो को भी चेकआउट कर लीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। दोस्तों अगर आपके मन में अब भी कोई डाउट बचता है Threshold Limit से रिलेटेड तो आप बेहिचक मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।